नमस्कार दोस्तों, आइए जानते हैं NASA कब स्थापित हुआ था। दोस्तों, आपको तो पता ही होगा कि NASA का फुल फॉर्म है National Aeronautics and Space Administration, जो यूनाइटेड स्टेट्स गवर्नमेंट की एक एजेंसी है, जो देश के सार्वजनिक अंतरिक्ष कार्यक्रम के लिए जिम्मेदार है। NASA की स्थापना 29 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन को राष्ट्रीय वैमानिकी और अंतरिक्ष अधिनियम द्वारा की गई थी। NASA वॉशिंगटन डीसी में स्थित है और यूनाइटेड स्टेट्स के राष्ट्रपति के मार्गदर्शन में है। NASA Space एक्सप्लोरेशन मतलब अंतरिक्ष अन्वेषण के विकास के लिए जिम्मेदार है। यह मानव और बिना पायलट वाली दोनों अंतरिक्ष उड़ानों का संचालन करता है और अंतरिक्ष यात्रियों को भी प्रशिक्षित करता है और वैज्ञानिक प्रयोगों को पूरा करता है। अंतरिक्ष अनुसंधान के इसके क्षेत्रों में ग्रह विज्ञान, खगोल भौतिकी, खगोल विज्ञान, पृथ्वी विज्ञान, खगोल जीव विज्ञान और एरोस्पेस मेडिसिन शामिल है। एजेंसी हवाई जहाज़ मतलब वैमानिकी और रॉकेट के प्रदर्शन और डिज़ाइन का भी अध्ययन करता है। NASA अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन के निर्माण और स्टाफिंग में भी सक्रिय भागीदार है। The United States, Canada, Japan, Russia और यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के नौ सदस्य इस परियोजना पर सहयोग करते हैं। NASA के पास कई सफल अंतरिक्ष मिशन और कार्यक्रम हैं, जिसमें 150 से अधिक मानवयुक्त मिशन शामिल है। दोस्तों, अब बढ़ते हैं हमारे वीडियो के आखिरी फैक्ट की तरफ़। स्काईलैब संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा पृथ्वी की कक्षा में लॉन्च किया गया पहला अंतरिक्ष स्टेशन था। 75 टन वजनी यह स्टेशन 1973 से उन्नीस सौ उनासी तक पृथ्वी की कक्षा में बना रहा। तो दोस्तों, ऐसी Interesting Facts और Videos के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you and take care.